पिछले साल बॉलिवूर्ट के बाद शाह कहे जाने वाले शारुख खान और साउट सिनेमा के मश्गूर डारेक्टर रैटली ने पहली बार एक साथ काम किया दोनों जवान नाम के फिल्म में आए इस फिल्म ने पूरे बॉक्स ओफिस पर गर्दा मचा कर रख दिया था दूसरे दरफ शारुख खान भरपूर एक्शन करते हुँ नज़र आये थे इस फिल्म को लोगों से काफी प्यार मिला बॉक्स ओफिस पर ताबर तोर कमाई हुई अब अगर जवान का दूसरा पार्ट बनता है तो शारुख खान के फैंस जरूर देखना चाहेंगे हाल में ही इसके बारे में एटली ने भी बात की है एक बड़ा हिंट मिला है बता दे कि एटली से जवान टू को लेकर के जब सवाल पूछा गया एक इंटरव्यू के दोरान तब उन्होंने कहा कि मैं इस बारे में अभी पक्का नहीं हूँ लेकिन कुछ लिखूंगा मैं सर मौका होता है पर मैं हमेशा ओडियंस को अलग कंटेंट के साथ सर्प्राइज देता हूं तो मैं कुछ तो लेकर क्या हूंगा देखती हैं इस तरीके से एटली ने एक ऐसा हिंट दे दिया है जवान टू को लेकर जोसे फैंस एकसाइट हो गए हैं जब उनसे दुबारा कान के साथ काम करेंगे तो इस पर उन्होंने कहा बिल्कुल इससे कोई इंकार नहीं है हम साथ काम करेंगे कब कैसे क्या ये शारुख सर पर है एटली ने इस बारे में भी बताया कि उन्हें शारुख सर के साथ काम करने में कितना मज़ाया एटली ने कहा कि वो बहुत पाबंदगी से लेते हैं कोई भी फिल्म कैसी बननी चाहिए इस पर उनका जोर रहता है और हमेशा वो सिनेमा के बाइबल है बेरहाल कमाई के मामले में जवान शारुख खान के करियर की अब तक कि सबसे जादा पैसे कमाने वाले फिल्म रही है बिजनस करने वाली जिसने दे बजट के बात करें तो महज 300 करोड रुपे के बजट में ये फिल्म बनी थी लेकिन 1150 करोड रुपे से भी जादा की इस फिल्म ने कमाई की